हाई अप्रिवन मैं हूँ डॉक्टर सलीम और आज हम बात करने वाले हैं फिश ओईल से मिलने वाले साथ बहुत ही अमेजिंग हेल्थ बेनेफिट्स के बारे में ओमेगा-3 fatty acids जो हैं दोस्तों ये ना सिर्फ हमारे दिल को प्रोटेक्ट करते हैं उसकी सहत को अच्छा रखते हैं बलकि इसके साथ-साथ हमारी बोडी के और भी बहुत सारे ऐसे सिस्टम्स हैं जिसका ख्याल रखते हैं और उनको हेल्दी बनाए रखते हैं तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इसी चीजों के बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे और जानेंगे के आप अगर ओमेगा-3 fatty acids वाला ये जो fish oil है इसको लेते हैं तो इससे आपको क्या-क्या benefits मिलेंगे in terms of your cardiac health और in terms of अलग-अलग दूसरे जो systems हैं उसके दोस्तों heart diseases जो हैं ये दुनिया भर में एक बहुत ही leading cause है deaths का but studies से ये देखा गया है कि जिन लोगों की diet में fish primarily वो लोग लेते हैं ऐसे लोगों के अंदर जो cardiac problems होने का heart diseases होने का और heart attacks होने के जो खत्रा है वो काफी जादा कम होता है और जब इसमें further research की गई तो यही बात पता लगी कि क्योंकि fish के अंदर omega 3 बहुत जादा होते हैं तो ऐसे लोगों का heart health है वो जादा अच्छी रहती हैं जादा सेहत मन्द रहते हैं और लंबी उमर तक उनका जो cardiovascular system है वो बढ़िया तरीके से काम करता रहता है अगर आप regularly अपनी diet में fish खाते हैं या फिर omega 3 दूसरे oils की मदद से लेते हैं तो उस case में आपको जो HDL cholesterol है यानि जो अच्छा cholesterol होता है जो कि आपकी दिल की सहत के लिए बढ़िया माना जाता है वो तो बढ़ता है और इसके साथा जो LDL cholesterol है यानि जिसको bad cholesterol या बुरा cholesterol कहते हैं वो कम होता है इसके साथा triglycerides जो कि आपके खून के अंदर होती है और एक बहुत ही बढ़ा factor होती है आपकी नसों के अंदर जमने के लिए तो इस triglyceride को भी कम करने का काम करता है omega 3 fatty acid इसके साथा आपका बढ़ा हुआ अगर blood pressure आपको रहता है तो उस case में भी आपको काफे relief मिलता है blood pressure को कम करने का काम करता है और सबसे बढ़िया चीज जो इसके अंदर property होती है वो ये कि अगर आपकी arteries के अंदर नसों के अंदर plaque formation हो रहा है यानि cholesterol जम रहा है और उसकी उज़े से placking हो रही है narrowing हो रही है और कहीं कहीं आप कह सकते हैं खून का जो दोरान है वो कम हो रहा है आपकी heart muscles में जिसन के किसी भी हीसे में तो उस placking को भी कम करने का काम करता है fish oil तो overall आपकी जो cardiovascular health है उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया संजीवनी booty है omega 3 fatty acid जिसको आप इस fish oil की मदद से रोजाना अपनी diet में ले स होते हैं बलकि इसके सासाथ आपकी eye side के लिए भी बहुत ही जादा important होते हैं हमारी जो eye side है या जो हमारी आखे है इसकी सेहत के लिए omega 3 fatty acid हमें regular लेना चाहिए अगर हमारे अंदर omega 3 fatty acid की कमी हो जाती है जो की बहुत एक आम चीज है बढ़ती उम्र के सासाथ तो आखों के अंदर जो degenerative diseases हैं जैसे कि cataract है या और दूसी तरहां की problems है या कोई nerve problem है वो पैदा होनी शुरू हो जाती है और हमारी eye side कमजोर होने शुरू हो जाती है तो बहुत ही important है कि हम regularly अपनी diet में omega 3 fatty acid को या fish oil को लेते रहें जिसकी वजह से हमारी जो आखों की health है वो भी अच् तरहां की जो eye side related problems हमें होती है उनसे भी हम काफी हद तक बचे रहें दोस्तों जब हमारी body के अंदर कोई infection होता है या कोई injury हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए या उसको दूर करने के लिए हमारा immune system एक response पैदा करता है और इस response को बोलते हैं inflammation ये inflammation वैसे तो हमारी body के ल के लिए होता है लेकिन अगर ये chronic form में हमारे अंदर हो chronic form का मतलब है कि अगर ज्यादा लंबे समय से inflammation होता रहता है ये process चलता रहता है हमारी body के अंदर तो उसकी वज़ा से बहुत सारी problems भी हमें face करनी पढ़ सकती है for example chronic inflammation की वज़ा से आपको बहुत सारी heart diseases का खत्रा बढ जाता है chronic inflammation की वज़ा से diabetes, depression या obesity या मोटापे जैसी problems आप face कर सकते हैं arthritis जैसी problems especially rheumatoid arthritis भी एक ऐसी problem है जो कि आपको chronic inflammation की वज़ा से होती है एक autoimmune disease होती है इन सभी चीजों को ठीक करने के लिए जरूरी है कि हमारी body में जो inflammation है chronic वो ठीक हो जाए या वो कम हो जाए अगर हमा प्रॉब्लम्स का जो खत्रा है वो भी अपने आप ही कम होने लगेगा तो फिश ओई लेने से आपको यही benefit मिलता है कि आपका जो chronic inflammation है उसको यह कम करने का काम करता है inflammatory process को slow down कर देता है दोस्तों फिश ओईल आपकी skin के लिए भी बहुत ही जादा बढ़िया चीज है अगर आप अपनी skin को healthy और glowing बनाना चाहते हैं तो आपको फिश ओईल regular इस्तमाल करना चाहिए या फिश खानी चाहिए फिश के अंदर जैसा कि मैंने आपको बताया omega 3 fatty acids होते हैं और इसके आपकी skin के texture को improve करते हैं आपकी skin को smooth बना देते हैं blemishes को pigmentation को जाईयों को कम करने का काम करते हैं आपकी skin को tight करते हैं चमकदार बनाते हैं और overall आपके जो face है आपकी body की skin है वो आपको अच्छी और soft महसूस होती है ड्राइनेस काफी हद तक आपकी ये कम कर देता है इसके स benefit मिलता है fish oil इस्तमाल करने से आपकी liver health भी improve होती है अगर आपके liver में कोई कमजोरी है सूजन है या liver ठीक से काम नहीं करता है तो उस case में fish oil आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया चीज हो सकती है जिसको आपको regular इस्तमाल करना चाहिए fish oil अगर आप regular इस्तमाल करेंगे तो उसकी वज़े से आपके जो liver का function है liver functioning है वो improve हो जाती है ज्यादा enzymes आपका liver secret करता है उसके आसपास जो जमा हुआ fat है जिसको fatty liver बोलते है उस case में आपको काफी अरा मिलता है वो fat कम होने लगता है और आपका liver ज्यादा healthy बन जाता है जिसकी वज़े से overall आपकी जो health है वो भ दोस्तों जैसे जैसे हमारी age बढ़ती है उसके साथ-साथ हमारी जो bones है उनके अंदर से minerals कम होने लगते हैं अब ये minerals जब हमारी bones से कम होते हैं तो उसकी वज़े से हमारी bones खोकली होने लगती हैं सक्त होने लगती हैं और आसानी से टूट जाती हैं इसकी वज़े से fracture का खत बटा रखना चाहते हैं बोन्स के अंदर और निकलने से बचाना चाहते हैं तो इसके लिए दो चीज़े बहुत इंपॉर्टेंट हैं हम कितना भी ले लें वो हमारी bones के अंदर absorb ही नहीं होगा और जब absorb ही नहीं होगा तो bones अपने आप ही कमजोर हो जाएंगी तो इसलिए क्योंकि vitamin D बहुत जादा होता है fish oil के अंदर तो ये काफी जादा helpful होता है आपकी bones को healthy बनाने के लिए इसके साथ कुछ recent studies ने ये भी बताया है कि omega 3 fatty acids जो कि fish oil के अंदर होते हैं ये भी काफी अच्छा role play करते हैं आपकी bone health को improve करने के लिए तो अगर आप advancing age में हैं और आपको लगता है कि आपकी bones कमजोर हो रही हैं या आपको कोई इस तरह की problem है जैसे कि osteoarthritis या osteoporosis जो कि calcium की कमीस की वज़ासे होती हैं या फिर आपकी bones की density कम होनी की वज़ासे होती हैं तो ऐसे cases में अगर आप fish oil लेते हैं तो ये आपको काफी ज़दा beneficial होगा और आपकी bones को healthy बनाए रखने में आपकी मदद करेगा दोस्तो हमारा brain 60% fat होता है और इस 60% में से भी जादा तर जो हिस्सा है वो बना होता है omega 3 fatty acids से तो आप समझ सकते हैं कि कितना important है हमारी brain health के लिए omega 3 fatty acids अगर हमारे इंदर omega 3 fatty acids की कमी हो जाएगी तो उसकी वज़ासे हमें dementia जैसी problems हो सकती है हमारा दिमाग कमजोर हो सकता है हमारा brain function पे इसका काफी जादा negative effect आ सकता है इसके साथ साथ जो बच्चे होते हैं उनकी growth करते समय यानि उनकी जो growth का period होता है उस time पे अगर उनके अंदर omega 3 fatty acid कम हो जाते हैं तो उसकी वज़ासे जो है उनका brain का development काफी जादा effect हो जाता है brain उतना अच्छा develop नहीं हो पाता है उनके जो memory function है उनकी जो चीजों को समझने की और याद रखने की जो quality है ability है वो काफी हद तक कम हो जाती है तो इसलिए बहुत important है कि अगर हम अपने brain function को improve करना चाते हैं अपनी memory को sharp करना चाते हैं और learning process को enhance करना चाते हैं तो हमें omega 3 fatty acid regularly लेने चाहिए जो कि हम ले सकते हैं fish oil से क्योंकि fish oil में मिलने माला omega 3 fatty acid सबसे बढ़िया होता है दोस्तों एक बहुत common सवाल जो कि अकसर लोग मुझसे पूछते हैं और I am sure कि आप लोग भी comment section में जरूर पूछेंगे वो ये कि अगर आप fish oil लेना चाते हैं तो उसके लिए कौन सा supplement आपको इस्तमाल करना चाहिए दोस्तों वैसे तो market में बहुत सारे अलग लग तरह के fish oils available हैं बट अगर आप मुझसे पूछें तो मैं recommend करता हूँ Nveda का omega 3 fish oil ये एक बहुत ही अच्छा reliable और pure fish oil है जो कि मैं बहुत साथा recommend करता हूँ अपने सभी patients को भी और इसकी recommend करने की एक वज़ा ये है कि ये pure होने के साथ पूरी तरह से free है from heavy metals यानि fish oil जब आप लेते हैं तो उसमें एक सबसे बड़ी समस्य आपको ये आती है कि जो fish oil है वो pure होना चाहिए क्योंकि fishes जैसा कि आप जानते हैं वो समुंदर में रहती है और अलग-लग तरह की चीज़े वो खाती रहती है इसके साथ साथ समुंदर के अंदर बहुत सारा ऐसा industrial waste भी है यानि ऐसा fish oil हो जिसमें extract करके निकाला गया हो और उसको पूरी तरह से pure करके एकदम safe तरीके से आपको परोसा गया हो जिससे कि आपको सिर्फ उसके फायदे मिले और नुकसान ना मिले तो इस N-Veda के fish oil को recommend करने का एक जो reason है मेरा वो यही है कि यह पूरी तरह से safe भी है पूरी तरह से परमानित भी है WHO GMP certified plants में इसकी manufacturing होती है और इस fish oil को एक और USP जो आपको बहुत अच्छी लगेगी वो यह कि इसके price बहुत reasonable है same quality का और same amount में same DHA के साथ same composition के साथ अगर आप किसी दूसरी company का लेते हैं जो काफी popular companies हैं मैं नाम किसी का दिलूँगा बट still आप अगर दूसरी company से इसको compare करेंगे तो जो price है वो करीब one third आपको मिलेगा same same चीज सब कुछ आपको मिलेगी दूसरी companies में इससे करीब 3 गुना price में तो price भी एक बहुत बड़ा reason है इसको recommend करने का और ना सिर्फ price बलकि main जो reason है वो ये कि इसकी quality आपको काफी अच्छी मिलती है और एक बहुत ही reasonable price में भी मिलती है इसके साथ अगर आप इस product के बारे में Amazon या Flipkart पर थोड़ी सी research करेंगे तो आप वहाँ पर भी देखेंगे कि ये एक बहुत ही जादा highly rated product है जिसके बारे में mostly जो users हैं वो अच्छा ही review आपको देखने को मिलेगा इसके बारे में तो एक काफी अच्छा और promising product है जो कि मैं recommend करता हूँ अगर आप यूज करना चाहते हैं किसी अच्छे fish oil को जो कि reliable भी हो, pure भी हो, effective भी हो और पूरी मातरा में आपको fish oil दे तो ये एक बहुत अच्छा product है जिसको आप consider कर सकते हैं इसको Amazon से, Flipkart से या और दूसरी किसी भी website से या फिर इन्वेदा की अपनी website भी है वहाँ से भी आप इसको order कर सकते हैं और मगा सकते हैं इस product में आपको 1 dB के अंदर 60 capsule मिलते हैं जो कि आपको लेना होता है दिन में एक या दो time आप सुभे शाम भी इसको ले सकते हैं या दिन में एक time भी ले सकते हैं एक capsule के अंदर आपको 1000 mg fish oil मिलता है और गरीब 300 mg इसके अंदर होता है जो कि एक बहुत ही important चीज है यानि कहना चाहिए main चीज है fish oil में से जो कि आपको चाहिए होती है तो overall काफी अच्छे concentration में आपको इसमें EPA, DHA मिल रहा है और fish oil भी काफी purity के साथ एक gram एक capsule में मिल रहा है तो एक या दो capsule आप दिन भर में इसका ले सकते है खाना खाने के फॉरण बाद लेंगे तो जादा अच्छा होता है खाली पेट इसको लेना मैं recommend नहीं करूँगा सबसे अच्छा होता है कि इसको आप खाना खाने के दुपैर का खाना खाते है तो उसके बाद आप एक capsule ले लीजे और रात का खाना खाने के बाद एक capsule इसका आप ले लीजे एक और अच्छी चीज जो मुझे इस capsule की लगी इस product की लगी जिसकी वजह से मैं आपको इससरे recommend कर रहा हूँ वो यह कि आम तोर पे जब आप कोई दूसरा product लेते हैं fish oil का तो उसे खाने के बाद आपको fishy smell आती है मुह से आपके मचली वाली smell आईगी या फिर आपको burp आती है डकारे आती है यसी और उसमें आपके मुह में टेस्ट आजाता है फिश का तो इस capsule की एक USP ये भी है कि इसके अंदर आपको इस तरह की problem नहीं होगी जो smell आती है मुह से fish की वो भी आपको नहीं आईगी और जो डकारे टाइप की आती है उसमें fish की smell आती है वो problem भी आपको इसमें face करनी नहीं पड़ेगी अब बात कर लेते हैं fish oil से होने वाले probable side effects के बारे में दोस्तों वैसे तो fish oil पूरी तरह से safe होता है अगर आप pure fish oil ले रहे हैं तो उससे आपको कोई side effects नहीं होते हैं कुछ एक minor side effects हैं जो आपको हो सकते हैं जो की है fishy smell in your breath यानि आपकी जो सांस है उसके अंदर कई बार fish oil लेने की वीज़े से आपको fish की smell आती है जो की बुरी रखती है इसके इलावा डखारे आपको आती है मुग के अंदर taste आ जाता है fish का वो भी side effect है या एक negative effect है जो की आपको हो सकता है बट अगर इन दोनों की हम बात करें तो दोस्तों एनवेदे का जो product में आपको भी recommend किया है इस product से आपको ये दोनों ही problems face नहीं करनी पड़ेंगी क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसा उन्होंने करा है कि ये दोनों ही चीज़ें आपको बिल्कुल भी face नहीं करनी पड़ती है इसके साथ साथ अगर हम तीसरे side effect की बात करें तो आपको stomach upset हो सकता है पेट में दर्द या मरोड की शिकायत आपको हो सकती है nausea की शिकायत कुछ लोगों को हो जाती है कुछ लोगों को लगता है कि दिल मचला रहा है और उल्टी जैसी आनी शिरू हो जाती है या फिर कुछ लोगों के अंदर allergy हो सकती है अगर कोई आप इस तरह के हैं जो आपको fish से allergy है कुछ लोगों को fish suit नहीं करती है तो ऐसे लोगों को fish oil लेने से भी problem हो सकती है apart from this कोई ऐसा serious side effect fish oil लेने का नहीं होता है जिसकी वज़र से आप इसको लेने से बचे सिर्फ अगर ये 2-4 problems आपको हो रही है तो उस case में आप fish oil नहीं लेंगे या फिर अगर आप कोई vegetarian है जाहिर सी बात है तो आपको fish oil नहीं लेना है बड़ उसके इलावा आप इसको ले सकते हैं पूरी safety के साथ और बिना किसी problem के दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने fish oil से मिलने वाले benefits के बारे में भी सीख लिया होगा और अच्छी तरह से समझ भी लिया होगा अगर आपके कुछ thoughts हैं या आप अपने कुछ experiences share करना चाहते हैं तो आप comment section में जरूर लिख सकते हैं आपको fish oil खाने से क्या problems face करनी परती हैं या आपको इसके खाने से क्या benefits मिले इस तरह के comments भी जरूर करिएगा ताकि हम लोग भी जान सकें और आप लोगों से interact कर सकें कि आपका क्या experience रहा इस बारे में इस product को यूज़ करिएगा चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लिजएगा और आगे भी इस सफर में हमारे साथ बने रहेगा मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ के फिर भी लूँगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़ियासी वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए रोज कुछ न कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सके हेल्दी हमेशा